ये देखिए, ये है फॉग लाइट। क्या आपको लगता है कि सत्रह लाख रुपए की गाड़ी में ये फॉग लाइट होनी चाहिए?
गाड़ी बिल्कुल ब्रांड न्यू है और पास आके दिखा दो, ये जो इसकी लाइट्स हैं, ये ऐसे करके जब हाथ लगाते हैं इस पर तो ये हिलती हैं।
सर, माइलेज इस गाड़ी का मैं बोलना चाहूँगा बहुत ही शानदार है। मैंने इस गाड़ी से 23 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज निकाला है अभी अजमेर जयपुर हाईवे पे।
तेईस किलोमीटर।
जी, 23।
और इंजन की स्पेसिफिकेशन याद है?
1.5 लीटर का इंजन है इसका, जो कि तकरीबन 120 न्यूटन मीटर के आसपास का टॉर्क देता है आपको। और बेस्ट पार्ट इसकी ये है कि ये डी ओ एच सी इंजन है, डुअल ओवरहेड कैमशाफ्ट।
अच्छा।
तो इसका बेनिफिट ये है कि ये गाड़ी आप सिक्स गियर में भी चला सकते हैं तीस की स्पीड में। मान लीजिए मैं एक छोटा बच्चा हूँ, मैंने बूट खोला और खेलते खेलते मैंने गलती से चाबी अंदर छोड़ दी, और अब अगर मैंने इस बूट को बंद कर दिया
अच्छा।
तो बूट बंद ही नहीं होगा। आप कितनी बार भी बंद कीजिए, गाड़ी अपने आप बूट खोल देगी।
ओके।
एक माइनस पॉइंट इस गाड़ी का ऐसा है जिसने मेरा इस पूरी गाड़ी को खरीदने का एक्सपीरियंस ही ख़त्म कर दिया।
क्यों, ऐसा क्या हो गया?
वो एक्सपीरियंस ये है सर, ये अस्सी हज़ार रुपये की दो हेडलाइट्स और दस हज़ार रुपये की ये दो फॉग लाइट्स।
हेडलाइट्स। ओके। हम्म।
अब मैं आपको आज बताता हूँ कि कंपनी बहुत अच्छी है, कंपनी ने प्रोडक्ट बहुत अच्छा बनाया, सस्पेंशन बहुत अच्छा बनाया, इंजन बहुत अच्छा है, गियर बॉक्स बहुत अच्छा है, बट एक ऐसी गाड़ी जो मैं रात को चला ही ना सकूं, उसका फ़ायदा क्या मुझे?
हम्म। तो ये लाइट्स में प्रॉब्लम है ना इसमें?
इसकी लाइट्स में प्रॉब्लम है। ओवरऑल मैंने कम से कम चालीस गाड़ियां टेस्ट की हैं खुद अपने हाथ से, और हर एरे लाइट में, this light specially called array lights, या नाइन लाइट्स का सेटअप होता है।
okay.
इसमें पांच जलती हैं हाई लो में और चार जलती हैं हाई बीम में।
हम्म।
ये नाइन होती हैं, one two three four five six seven eight nine.
हम्म।
तो ये चार जलती हैं इधर लो बीम में और ये इधर जलती हैं हाई बीम में।
प्रॉब्लम क्या है इसमें?
सर इनमें फोकस नहीं है।
अच्छा।
मैं आपको एक बड़ी खास चीज़ दिखाता हूँ, ये देखिए, अगर मैं इस लाइट को सिर्फ ऐसे भी टैप करूँगा ना, ये देखिए, देखिए, ये देखिए
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ, हिलती है। ओ हाँ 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 हाँ, हिल रही है, हिल रही है। तो मतलब ये कि जब गड्ढों वड्ढों पे जाती होगी गाड़ी तो ये तो हिलती होगी लाइट।
सर, मेरी वाइफ की जो आई साइड है वो माइनस फोर है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा इशू है रोड पे चलने के लिए। और उसके बाद इस गाड़ी की हेडलाइट से आप गुड़गांव की किसी भी सड़क पे नहीं चल सकते। हाँ, अगर मैं लंदन में रहता तो मेरे को तकलीफ़ नहीं होती।
गाड़ी बिल्कुल ब्रांड न्यू है और पास आके दिखा दो, ये जो इसकी लाइट्स हैं, ये ऐसे करके जब हाथ लगाते हैं इस पर तो ये हिलती हैं, है ना?
ये देखिए
हाँ, ये देखिए, तो हिल रही हैं, यानी कि ये हल्की सी भी अगर हिल रही है तो रोड पे फोकस बहुत ज़्यादा बिगाड़ देती होंगी।
सर, आप ये छोड़िए, मैं ये दरवाज़ा खोलूंगा और ये बंद करूंगा तो भी ये हेडलाइट हिल, ये देखिए,
हम्म। हाँ, करिए। हाँ।
हाँ बिल्कुल हिली।
ये देखिए।
हिल गई हिल गई। तो अभी एक और प्रॉब्लम है इस गाड़ी में जो कि हमें इन्होंने बताई है, वो है इससे रिलेटेड, ये है फॉग लैम्प। और फॉग लैम्प से रिलेटेड प्रॉब्लम क्या है कि ये जो फॉग लैम्प है ना, इनकी लाइट है मोमबत्ती जैसी। मोमबत्ती जैसी क्यों है?
सर, अब आप ये देखिए, ये है फॉग लाइट।
हाँ।
क्या आपको लगता है कि सत्रह लाख रुपए की गाड़ी में ये फॉग लाइट होनी चाहिए?
अच्छा, मतलब ये एक चिप ही लगा रखी है, छोटी सी एक एलईडी चिप है, बस वो जल रही है हल्की सी।
बस इससे मुझे रात में अगर मैं शोशेबाजी करनी है, समझिएगा साहब, कि मैं गाड़ी के बाहर खड़े होके ऐसे फ़ोटो खिंचाना चाहता हूँ कि मेरी गाड़ी के सरकमफ्रेंस में एक फुट में फ़ोटो हो, तब तो बहुत बढ़िया है।
हम्म। हाँ। आसपास ही लाइट है।
लेकिन अगर मैं अंदर बैठ जाऊँ तो मुझे इस हेडलाइट से कुछ नहीं दिखेगा। और मज़ेदार चीज़ ये, जब मैं वापस गया शोरूम, मैंने कहा यार ना आपकी फॉग लाइट सही है ना आपकी हेडलाइट सही है। तो सेल्स वाले मुझे कहते हैं सर इस लाइट पे तो मैं 200 किलोमीटर चला दूँ, इस लाइट पे
इस पे। और इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इसको अपग्रेड भी नहीं कर सकते, कोई और भी नहीं लगा सकते इसमें लाइट, है ना?
कोई पिन नहीं है मार्केट में। मैंने सब जगह पूछ लिया, मैंने होंडा से कहा, मैंने होंडा से कहा कि भैया ये हेडलाइट हटा दो, वी एक्स मॉडल की हेडलाइट लगा दो, मैं पैसे दे दूंगा जितने पैसे लगते हो आपके। वो भी नहीं हो सकती। वो इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि उसमें कपलर फिट नहीं होंगे, तो पूरी गाड़ी की वायरिंग चेंज करनी पड़ेगी।
चलो एक बार देख लेते हैं कि हेडलाइट कितनी है। अभी ज़्यादा डे लाइट नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत है। एक बार लाइट ऑन करके दिखाना।
सर ये देखिए, ये है लाइट्स जिसको कि हम कहते हैं नाइन एरे लाइट्स, और होंडा इसका प्रचार करता है बड़े बन ठन के। अब आप देखिए, ये देखिए, मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ। ये देखिए साहब, रिफ्लेक्टर हिल रहे हैं। अगर गाड़ी का लाइट का रिफ्लेक्टर ही हिल रहा है तो मैं कैसे एक्सपेक्ट करूँ? ये देखिए, आपकी जीन्स पे भी पीछे आप देखेंगे अगर, तो ये देखिए, ये देखिए, ये हल्की सी टैप में ये लाइट जब इतनी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रही है, आप सोचिए ये जब गाड़ी गड्ढे में जाएगी, 50 एम एम के गड्ढे में जाएगी, तो ये हेडलाइट तो ऐसे ऐसे नाचती हैं।
हिल रही है।
और ये फॉग लाइट है सर, ये देखिए, मैं आपको फॉग लाइट दिखा रहा हूँ, ये देखिए, आपको यहाँ से दिखेगी भी नहीं, ये फॉग लाइट है। अब कस्टमर को ये बताइए, ये रोड सेफ्टी की इतनी बातें हम लोग करते हैं, फाइव स्टार सेफ्टी की बातें करते हैं, ये हेडलाइट कौन सी फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग है?
अच्छा, हाँ। तो अब सॉल्यूशन दे रहे हैं, नहीं दे रहे वो लोग?
सर होंडा कैटेगोरिकली मुझे ईमेल पे लिख चुका है, there is no problem in your car. अब आप बताइए, मैं आप सब लोगों से अपील करना चाहता हूं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे होंडा तक ये बात पहुंचे कि ये कस्टमरों के दर्द की वजह से आज वो इस हालात में आ गए हैं कि इंडिया में मार्केट शेयर इतना गिर गया है और भविष्य में और भी ज़्यादा गिर जाएगा अगर उन्होंने अपने कस्टमर्स की बातें नहीं सुनी।
और यही एक कस्टमर नहीं है, ये तो हमारे सामने है, पता नहीं और कितने होंगे।
मेरे पास 50 लोग ऐसे हैं जिन्होंने मुझे ट्विटर पे टैग किया कि सर जो प्रॉब्लम आप कह रहे हो उसके लिए हम छः महीने से लड़ रहे हैं। और जब मैं जाता हूँ होंडा के पास ये बात लेके कि भाई टैट क्या है, आप मुझे कह रहे हो हम इस पे काम कर रहे हैं, वी विल अपडेट सून. तो भाई काम कर रहे हो तो कोई टैट तो होगा, कोई कितना, एक महीना, दो महीना, तीन महीना।
हाँ। कुछ नहीं है। हाँ। कुछ नहीं है। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है, उनको ये समझ ही नहीं आ रहा, वो इसको कर ही नहीं पा रहे आइडेंटिफाई।
सर वीडियो भेज दिया, वीडियो एविडेंस डीलरशिप को प्रोवाइड कर दिया, डीलरशिप ने आगे भेज दिया, फिर आरएम से बात होती है, एरिया मैनेजर से बात होती है और हर बंदा कहता क्या है, सर काम चल रहा है।
हम्म।
तो भाई वो काम कब तक चलेगा? अब ये दिल्ली बॉम्बे फ्लाईओवर की तरह मेरी कार नहीं हो सकती है कि मैं पाँच साल उसके हेडलाइट का इंतज़ार करूं।
छोड़ दो। हेडलाइट के अलावा कोई और प्रॉब्लम?
हेडलाइट के अलावा अभी तक मुझे इस गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, बहुत फ्लॉलेस है, एयर कंडीशनर, अंदर के इंटीरियर्स, टेक्निकल्स।
सत्रह लाख के बजट बजट में गाड़ी वर्थ है सिर्फ हेडलाइट को छोड़ दें अगर तो, लाइट्स को छोड़ दें।
अगर आप ये हेडलाइट्स को हटा दें तो मैं कहूँगा आप इसका वी एक्स मॉडल ले लीजिए, बिल्कुल वर्थ है।
हम्म।
और एक और चीज़, जो होंडा ई एच ई वी आ रही है, जो कि ई हाइब्रिड है, उसमें भी भाई साहब यही हेडलाइटें हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अपना कीमती पैसा बचा लो, 22-23 लाख रुपए लेके हिलती हुई हेडलाइट्स मत लो। मेरी इतनी ज़्यादा बहस हुई थी होंडा में कि मैंने उनसे बहुत एक छोटी सी बात पूछी थी, तो भाई साहब इसके आगे यहाँ पे दो बंदे बैठा दूं ऐसे टॉर्च लेकर के जो चलें जब तक आप काम करोगे। कहते हैं सर अब हम क्या बता सकते हैं।
बॉर्डर मूवी देखी आपने? बॉर्डर, उस उसके अंदर जैकी श्रॉफ पायलट होता है, जब लड़ाई हो जाती है तो वो रात को प्लेन नहीं उड़ा पाता, वो कहता है कि
बिल्कुल देखिए सर, बिल्कुल ये वही हो गया है सर। मैं अब आपको एक और एक और खुलासा करता हूँ यहीं पे खड़े होकर के।
हाँ।
सर ये गाड़ी 7 अप्रैल को ली गई थी और 20 अप्रैल को इसकी पहली सर्विस हो गई थी, यानी कि 1000 किलोमीटर 12 दिन 13 दिन में चल गई थी।
पे ही हो गई थी।
और आज ये गाड़ी 2300 किलोमीटर पे खड़ी है 3 महीने बाद।
हम्म।
तो अब आप समझ लीजिए मेरी फैमिली इसको चलाने से इनकार कर रही है।
कि लाइट्स नहीं
छोटा भाई है वो कहता है मैं अपनी कार में खुश हूँ, वाइफ कहती है मैं अपनी कार में खुश हूँ, और फिर मैं अपनी रॉयल एनफील्ड पे निकल जाता हूँ, इसको कैसे चलाएं रात।
करते ही हैं वैसे आप?
वैसे मैं I work for London School of Business and Finance, लेकिन जब भी मेरे पास टाइम होता है तो रॉयल एनफील्ड का मैं बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ, तभी रॉयल एनफील्ड से ही आपके साथ जुड़ा था पहली बार, तो आज भी बनाता हूँ। तो एक मेरा चैनल है FOARvlogs, that's friends on a ride, F O A R V L O G S, तो प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कीजिएगा। और रिक्वेस्ट है King Indian चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ये हमेशा आपको एजुकेटिव और इन्फॉर्मेटिव videos देते आए हैं और मेरी पुकार पे एक बार आए हैं। तो गाइज़ बिल्कुल उम्मीद है कि ये वीडियो होंडा तक ज़रूर पहुंचेगा और शायद कुछ ना कुछ रेजोल्यूशन ज़रूर हो।
देते ही आएंगे आगे भी। चलो गाइस नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए keep watching, keep rocking, King Indian, bye bye.